पुलिस अधीक शक रायसिन की निर्देशन में गोहर गंच पुलिस द्वारा त्वरित कार्य करते हुए पन्ना जिले से गुम मानसिक रूप से कमजोर युवक को किया परिजनों के सुपूर्ड थाना गोहर गंच कस्बा में मानसिक रूप से कमजोर एक व्यक्ती जिसका नाम खेमचंद गोसाई पिता छोटे लाल गोसाई जिला पन्ना मध्य प्रदेश का रहने वाला है सुबह सुबह संदिगधा हालत में घूमते फिरते मिलने की सुचना ग्राम बिलखिडी के युवक ने दी युवक की मदद से उक्त युवक को थाना प्रभारी गोहर गंचार के चौदरी तथा स्टाफ द्वारा थाना लाया गया जो की इस कड़ कढ़ाती ठंड में परेशान तथा भूखा प्यासा बद हवास डरी सहमी हालत में होने पर सबसे पहले चाय नाश्ता कराकर गर्म कपड़े कंबल आदी की व्यवस्था की जाकर थाना परिसर में रुखने की व्यवस्था कराई गई थाना प्रभारी द्वारा उप्त व्यक्ति के मिलने की जानकारी से पुलिस अधीक्षक रायसेन श्री विकास कुमार साहवाल को अवगत कराया गया जिन्होंने युवक के परिजनों की शीगर जानकारी प्राप्त कर परिजनों के सुपूर्द करने तथा युवक की हर संभव देखभाल की निर्देश दिये थे जो की मानसिक रूप से कमजोर व्यक्ति से अच्छे से पूझताच कर उसके परिजनों की जानकारी प्राप्त की गई जो की पन्ना जिले के रहने वाले पाई गई परिजनों का पता कर सूचना दी गई जिन्होंने बताया कि इसका नाम खेमचंद गोसाई है जो विगत 10-11 मा से घर से लापता है तथा 3-4 दिन पहले हमें इसकी कुछ जानकारी मिली थी थाना गोहरगंज में उक्त युवक के होने की जानकारी मिलने परिजन खुशी से जूम उठे और थाना गोहरगंज पुलिस स्टाप सहित वरिष्ट अधिकारी को धन्यबाद दिया थीजा है यह हमारा पता है 4 दिन से इसको ढूंड रए थे गोहरगंज के ठाना में सरहन ने पकड़ लिया फिर हमारे इहां संदेघ भेजा फोन लगा कर बच्चा ने बताया फोन नमर उन भ दाया हमारे यहां तुम्हारा बच्चा मिला है हम पन्नाजिला से गाड़ी करके गोहर गंज सालिफ आई है नेने सरहन के थाना में बहुत बड़ी धन्म हो सरहन के थाना